अभी आपने देखा होगा कि लफ एक मॉल के जरीए मॉल के जरीए लफ त्यागी को निकाल दिया वो कितना अन्फेर था लफ के लिए या लफ के जो भी सपोर्टर्स थे उनके लिए कितना है अन्फेर नहीं था मुझे तो बहुत गलत लगा कि उसके वोट सिफ 293 थे और उन्हेंने सिफ 393 100 वोट बढ़ा के बोले जो कि बहुत गलत था तो उन्हें वोट उतने मिले ही नहीं थे तो लफ्तियागी का जो जाना वो चले गए लफ्तियागी इस तरीके से बिग बॉस निकाला तो आपको लगा कि वो फेर है कहीं ना कहीं वो विकोज क्यूंकि उसमें वो मैचर्टी नी थी जो पुनी सर्मा में अब ही आपने देखा होगा कि लफ्तियागी को एक मुंबई के मॉल में लेके जाके जाके अलिमिनेट कर दिया अगर बिग बॉस इसले ही कि नॉमली लोग मतब वोटिंग के जरीए ही होता है तो आपको कितना फेर लगता है कि लफ्तियागी का निकलना बिग बॉस ने सही तो सब को वोट मिले अब डिपेंड करता है कि आपकी फेन फोलाइंग आपने पर्टिकलर ली मुंबई के लिए कितनी क्रियेट कि आप बिग बॉस चुकी मुंबई में हैं तो मुंबई में रह तो आपने मुंबई की ओर्डियंस का कितना दिल जीता अभी आपने देखा ह वोगा कि लाइव वोट इटी पबलिक वोट इटी जिसमें लव त्यागी को निकाल दिया गया था तो बहुत सारा लोगों ने हैस्टग बनाए कि अन्फेर वित लॉव तो इसमें आपका क्या कहना है कि अच्छल में अन्फेर हुआ लव के साथ कि नहीं कि एक मॉल में जा वोटिंग में जा नहीं था पूजया में कितनी बार पूच्छी अभी ऐसा हुआ है कि इसे बहुत रैलीज हुई है लव के लिए अगर आप देखेंगे नौईटा की साइड में या गुडगाओं की साइड में कि महां बहुत रैलीज हुई है तो उस बेसे करवाए गया है कुछ नहीं होगा पैसे दिया हुँगे उसकी फैमली में और करवा दिया है बस लव इतने दिन टिक ऐसे हम तो यह सोच रहे हैं वो करता है क्या था ही ना के साथ था बस पूच्छ मन के फिर रहा था उसकी और या था उसकी मुंबई महरास्ट्रा के मॉल में वोटिंग हु हुआ हुआ है